देड़ दश्रक पहले यदि आपको कोई सर्टिफिकेट बनाना होता था तो आपको इसके लिए कई कार्यालों के चक्कर काटने पड़ते थे लेकिन अब पूरे प्रदेश में लोग मित्र केंद्र खुलने से लोगों को ये सुविदा घर द्वार पर मिल रही है पिछले कुछ दिनाओं से इन लोग मित्र केंद्र संचाल को पायर सिला में सर्टिफिकेट के बदले अधिक शुल्क वसूले के आरोप लगाय चारहे है सुकरवार को लोगमित्र संचालक महसंग के बैनर तरे जुना के लोगमित्र केंद्र संचालक उपायुक्त मंडी अरिंदम चौधरी से मिरे और उन पर लगाय चौरहे आरोपो को निराधार बताया महसंग का कहना है कि पिछले कई सालों से सरकार ने जो रेट निर्धारित किये हैं उन्हें की अधार पर ही लोगों से शुलक वसूला चौड़ा है स्कैनिंग के से लेकर प्रिंटिंग तक के अलग अलग रेट निर्धारित किये हैं जिसका 87 रुपे के आसपास बनता है जिसके बारे में उच अधिकारियों को पहले भी अबगर्द करवाय गया है मालसंग का कहना है कि सरकार ने जो रेट निर्धारित किये हैं उन्हें तो महीना जारी कर एक मुष्ट दिया जाए जिसमें जिला मंडी में लगवा कि 302 आईडी जो है जिला उपयुक्त के अप्रूबल की बिना जारी की गए थी उसके उपर कारवाई हुए लेकिन अभी तक बंद नहीं हुए तो मैं गुजारिस करूंगा जिला प्रशासन से कि उन आईडीयों को भी जल्द से जल्द बंद किया जाए और फर्जी वाड़े हैं उनके ऊपर कारवाई की जाए जो इसमें संवलित है जो दिपने कमिशनर है उनकी बिना कोई बी लोग मितर के अंदर अप्रूबल की नहीं होता है ना किसी को अईडी मिलती है कुछ साथी ऐसे हैं कि जो दूसरी पंचायतों में जाके करें और उनके उपर सकत कारवाई करें यदि वह अपनी पिंचायतों में नहीं जाते हैं में गुजारिस से कि अगर नहीं जाते हैं तो उनकी आईडी बंद की जाए उजवर मासुर के लिए मंडी से उमेश भरदवाज की रिपोर्ट बुड़मल ज्वेलर्स पालंपूर भर झाल जाते हैं